हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सिद्धांत। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सिद्धांत क्या है? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो कि राष्ट्रीय हित, संघर्ष और शक्ति पर आधारित है। मॉर्गेंथो ने भी कहा था struggle for struggle for power is called international politics कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विभिन्न राष्ट्र होते हैं जो अधिक से अधिक राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति के लिए प्रयासरत होते हैं और उस राष्ट्रीय हित की प्राप्ति के लिए आपस में उनमें संघर्ष होता है और जो संघर्ष जो है वो शक्ति रूपी साधन के द्वारा दूर किया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का एकमात्र उद्देश्य है अधिक से अधिक अपने आप को शक्तिशाली बनाना या अधिक से अधिक राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति करना, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति राष्ट्रों के बीच की राजनीति है। अब हमारा जो आज का टॉपिक है वो है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के सिद्धांत। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के सिद्धांत राज्य के आपसी संबंधों के बारे में चिंतन की एक परंपरा मात्र है। जो राज्य की जो चिंतन संबंधी, चिंतन की जो परंपरा है उसके साथ जुड़ा हुआ है कि उस राज्य के बारे में किस प्रकार से हम जो है अध्ययन कर सकते हैं कि घटनाएँ किस प्रकार से होंगी या समस्याएँ किस प्रकार से होंगी। तो जो राज्य संबंधी चिंतन को ही राजनीति सिद्धांत का नाम दिया गया है। किसी भी विषय के जो कहना चाहिए व्यवस्थित और वैज्ञानिक जो अध्ययन होता है वो उस विषय के सिद्धांत ही हैं और उन सिद्धांतों के माध्यम से उस विषय के बारे में हम अध्ययन कर सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी बहुत सारे सिद्धांत हैं, जैसे खेल सिद्धांत है, game theory, decision making theory, निर्णय परक सिद्धांत, बार्गेनिंग थ्योरी, सौदेबाजी का सिद्धांत, कम्युनिकेशन थ्योरी, जो सन, जो कहना चाहिए आपका संचार सिद्धांत। तो ये इन सिद्धांतों के माध्यम से कि राष्ट्रों के बीच में किस प्रकार से समस्याएँ आएँगी, किस प्रकार से घटनाएँ घटित होंगी, किस प्रकार से उनके समाधान किया जाएगा, उसके बारे में अध्ययन करने के लिए ये एक सिद्धांत है कि जिससे उस विषय का एक व्यवस्थित अध्ययन किया जा सके और उसके बारे में उसके उसके लिए कुछ सिद्धांतों का निर्माण इसीलिए किया गया कि इन सिद्धांतों के आधार पर हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो उस समय में अपने एक विकास के क्रम में था, उस विकास की डगर पर था, तो उस समय कुछ सिद्धांतों का निर्माण किया गया कि इसके अध्ययन के लिए किस प्रकार से हम इनका प्रयोग कर सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अन्य राष्ट्रों के साथ संबंध बनाने के लिए। तो उसमें game theory जो आज हम जिसके बारे में स्टडी करने जा रहे हैं, खेल सिद्धांत, तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का ये एक दृष्टिकोण है खेल सिद्धांत।
जर्मन गणितज्ञ थे लिबनेटीज ने 1710 में इसके महत्व को अनुभव किया, लेकिन इसका जो व्यापक प्रयोग करने का श्रेय किसे जाता है? जॉन वॉन न्यूमैन। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में इसका प्रयोग किया। और सबसे बड़ी बात है, खेल सिद्धांत में जिस का प्रयोग जब इसमें किया गया तो मॉर्टन कैपलॉन है, थॉमस शेलिंग है, या मॉडर्न शुबिक थे, या कार्ल डैश थे, इन्होंने इसका बहुत बढ़ चढ़कर इसका जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रयोग करने पर ज़ोर दिया और कहा कि नहीं, इस सिद्धांत को हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अन्य राष्ट्रों के साथ आ, समस्याओं के अध्ययन में या अनेक प्रकार से हम आ, कहना चाहिए घटनाओं के अध्ययन के लिए इसका हम प्रयोग कर सकते हैं। अब खेल सिद्धांत से तात्पर्य ये है कि जिस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में आप देखते हैं कि दो राष्ट्रों के बीच में संबंधों को कायम करना और खेल में हम क्या होता है कि जो हमारे दो विरोधी दल हैं उसके बारे में हम अध्ययन करते हैं, उनकी चालों का पूर्व अनुमान लगाते हैं कि सामने वाला किस प्रकार से अब चाल चलेगा, किस प्रकार से हमें उसको फेस करना है। तो इसको हम छोटे से एक एग्जाम्पल के साथ ले सकते हैं कि जैसे चेस का गेम है, तो चेस के गेम में आपको पता है कि प्यादे किस तरीके से चाल चलेंगे या घोड़ा ढाई घर चलेगा, फिक्स चाल है। तो जब चाल चली जाती है तब उसमें आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि अगर इसने ये चाल चली तो मुझ पे क्या इफेक्ट होगा और मुझे इसके रिटर्न में कौन सी चाल चलनी है। तो इसी तरीके से कहा कि जैसे ताश के पत्ते हैं, आपको पता है उसमें 52 कार्ड्स हैं और सबको आपको पता है कि इसमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होंगे, लेकिन कौन सा कार्ड किसके पास आएगा ये आपको नहीं पता। इसी तरीके से इंटरनेशनल लेवल पर भी जो समस्याएँ हैं वो किस करवट ले, क्या करवट लेंगी, किस करवट बैठेंगी, कुछ नहीं पता। हमें उसके सॉल्यूशंस हमें उसके तैयार रखने हैं कि अब उसका पूर्वानुमान है या उसकी रणनीति है या उसकी योजनाएँ हैं, हमें हर प्रकार से उसकी बनाकर रखनी है। तो उस समय में जो हमने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो खेल सिद्धांत का जो कहना चाहिए मार्टिन शुबिक ने या मार्टिन कैपलान ने, इन लोगों ने इसका प्रयोग किया, तो उनके कहने का तात्पर्य ये था कि, कि इसमें दो राज्यों की जो समस्याएँ हैं उनको इस दृष्टि से देखा जाएगा कि हमें उनके बारे में पूर्ण ज्ञान होना चाहिए कि अब जो समस्या आएगी या जो भी घटना घटित होगी तो उस राज्य विरोधी दल, मतलब जो विरोधी दल है उनको राज्य के रूप में देखा गया कि हमें पहले से पूर्वानुमान रखना होगा विरोधी राष्ट्रों के बारे में या जिन राष्ट्रों की से हमारी कोई समस्याएँ हैं या हमारे अच्छे संबंध नहीं है तो उनके बारे में हमें पहले से प्रिपेयर रहना होगा। तो मार्टिन शुबिक ने इस सिद्धांत का मतलब जो वर्णन किया था वो एक कहना चाहिए मैथमेटिकल मेथडोलॉजी के फॉर्म में किया। उन्होंने कहा कि जो विरोध और सहयोग की संभावनाएँ वाली परिस्थितियाँ हैं उसमें किस तरीके से हमें निर्णय लेना है उसका इसमें अध्ययन किया गया। क्योंकि उस समय जो हम डिसीज़न लेंगे, वही हमारे नेशनल इंटरेस्ट में सहयोग रहेगी, सहयोग देगी और ज़्यादा से ज़्यादा हम अपने उसमें जो कहना चाहिए डिसीज़न जो हमारा लिया जाएगा वो हमारे फेवर में होगा। तो ये उस, उसको उन्होंने एक मैथमेटिकल उसमें लिया कि किस तरीके से संघर्ष होगा या किस तरीके से हमें डिसीज़न लेने या किस तरीके से हम इसमें नियमों का निर्माण करेंगे। तो अंतरराष्ट्रीय राजनीति में इसमें उन्होंने जो दो विरोधी दल हैं उसको एक खेल में जैसे दो दल हैं उसी तरीके से राष्ट्रों को भी उसी रूप में उन्होंने देखा और उस प्रकार से वो उसको आगे उन्होंने इस जो सिद्धांत आगे बढ़ाया। ये था आपका खेल सिद्धांत का अर्थ। अब हमारा आ जाता है इंपॉर्टेंट जो इसके फैक्टर्स हैं कि जो पाँच मुख्य अवस्थाएँ हैं फाइव इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं, जिसमें हमारा पहला है संघर्ष। जैसे मैंने आपको बताया कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में संघर्ष कहना चाहिए बहुत इंपॉर्टेंट है। संघर्ष नहीं होगा तो राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति नहीं होगी तो राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति के लिए हर राष्ट्र संघर्ष में लिप्त रहता है और शक्ति रूपी साधन के माध्यम से उसको दूर करता है। तो struggle is struggle for power is called international politics ये तो एक फिक्स इसमें चल रहा है। इसमें क्या है, संघर्ष भी होगा, कुछ उसके नियम भी होंगे, खेल के नियम कि आप बचपन से अब तक आपने देखा कि जो गेम होते हैं बिना रूल्स एंड रेगुलेशंस के कोई आप गेम नहीं खेल सकते। तो नियमों के साथ चलकर ही आप किसी गेम को उसके परिणाम तक ले जा सकते हैं। फिर है हमारा सूचना, इंफॉर्मेशन की सूचना किस तरीके से है या स्ट्रेटेजी, रणनीति क्या है और क्षतिपूर्ति। ठीक, राइट। अब हम सबसे पहले इस पे आ जाते हैं कि हमारा जो ये है संघर्ष। अभी मैंने आपको बताया कि अंतर्राष्ट्रीय जो है राजनीति तीन बिंदुओं पर आधारित है, जिसमें संघर्ष है, राष्ट्रीय हित है, संघर्ष है और शक्ति रूपी साधन है। अब संघर्ष क्या है कि सबसे पहले यह मान लिया जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में दो विरोधी नीतियाँ या गुट मीन्स दल हैं और जिनकी परस्पर विरोधी नीतियों के कारण उनमें संघर्ष होना ही होना है। और ये संघर्ष ही क्या है, एक खेल का रूप है और ये दोनों दल जो क्या है, दो राष्ट्र हैं, इन राष्ट्रों के बीच में संघर्ष हो रहा है। अब सेकंड पॉइंट क्या है, खेल के नियम, रूल्स ऑफ गेम। अब जैसे खिलाड़ियों के दल जो होते हैं वो अपनी अपनी टीम के लिए कुछ खेल संबंधी नियम बनाते हैं, उसी प्रकार यहाँ पर विरोधी राष्ट्र भी अपनी स्थिति आदि की दृष्टि से अपने लिए कुछ नियम बनाता है और इस इसे ही जो क्या है कि खेल के नियम या रूल्स ऑफ गेम कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा मैंने बताया सूचना, इंफॉर्मेशन कि सूचना मतलब क्या है कि उसका सूचनाओं का संग्रह करना। अब सूचना का संग्रह हम कैसे करेंगे, जैसे आप देखते हैं कि हमारे जासूस अन्य राष्ट्रों में जाकर और या अन्य साधनों के द्वारा उनकी इंटरनल और एक्सटर्नल जो सरकम स्थितियाँ हैं उनका जो अध्ययन करने के बाद और उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट इकोनॉमिक है या टेक्निकल तकनीकी जो है और या फिर उनकी कहना चाहिए जो सैनिक क्षमता आदि है, उसके अध्ययन के द्वारा और उसकी बाह्य जो बॉर्डर्स हैं, बॉर्डर पे किस तरीके से उनकी सिक्योरिटी है, मिलिट्री पावर कैसी है, तो कौन उनके नेशन, कौन से नेशन जो है वर्ल्ड लेवल पे उनके मित्र हैं और कौन से नेशन उनके जो हैं शत्रु हैं, उनके बल का, इन सब बातों का कि उनकी क्या कैपेबिलिटी है, इसका अध्ययन करना और उनके बारे में सारी सूचनाएँ इकट्ठी करना, ये इसकी इसकी होगी थर्ड फैक्टर। फर्स्ट क्या था? कॉन्फ्लिक्ट, दूसरा हो गया रूल्स ऑफ गेम और थर्ड हो गया इंफॉर्मेशन। देन है रणनीति। Strategy is a very important factor in the game theory because इसमें शत्रु राष्ट्र द्वारा उठाए जाने वाले जो कदम है उनका अनुमान, उस अनुमान पहले से ही लगा लेना और अनुमान लगाकर कार्रवाई करने की जो योजना है उसको बना लेना। देखिए कोई भी क्या होता है कि आपने अभी ओलंपिक्स भी देखे होंगे, आप सब लोग देख रहे होंगे कि हम लोग कितनी बार बॉर्डर पर जाकर बिल्कुल लग रहा था कि अब पता नहीं विन कर पाए या ना कर पाए, लेकिन जब एक अच्छी रणनीति बनाई जाती है तो लास्ट में भी हम जीता हुआ हारा हुआ गेम जीत जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी रणनीति स्ट्रांग है, हमें पता है कि हमने अगर यहाँ गोल किया तो हमें पॉइंट मिलेगा ही मिलेगा। तो रणनीति के माध्यम से हम किसी भी राष्ट्रीय हित को या किसी भी राष्ट्र से अपने आप को विजयी बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है पे ऑफ, क्षतिपूर्ति। इसे कहते हैं, ये एक मतलब इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसमें ये होता है कि आप बाद में एक क्षतिपूर्ति मीन्स उसका एक एनालिसिस करना कि जो हमारा हुआ है, जो घटनाएँ घटित हैं या युद्ध के बाद कुल हमें कितना लाभ हुआ और कितनी हानि हुई, इसका अनुमान लगाना। तो इस तरीके से इसके जो पाँच फैक्टर थे, first of all game theory का मीनिंग, देन इसके पाँच फैक्टर संघर्ष, खेल के नियम, सूचना, रणनीति और क्षतिपूर्ति, इनके माध्यम से हम game theory का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है kinds of game theory, means खेल सिद्धांत के जो है प्रकार कि उसमें खेल कितने प्रकार का होता है। तो उसमें है शून्य जोड़ गेम खेल, तो जीरो सम गेम। इसमें जीरो सम गेम में इसमें क्या है कि जो संघर्ष होता है उसका स्वरूप निर्णायक होता है, अर्थात जो दोनों पक्ष जीने और मरने के संघर्ष में लिप्त होते हैं। इसमें इसका परिणाम क्या होता है कि या तो पूरे एक, एक जो कहना चाहिए दल विजयी होगा और दूसरे का पूर्ण विनाश होगा, मतलब एक की पूर्ण हार और एक की पूर्ण जीत होगी।
नेक्स्ट हमारा आ जाता है सतत जोड़ खेल, जिसे कहते हैं कांस्टेंट सम गेम। ये क्या है कि इसमें राष्ट्र जो है, प्रतिद्वंदी राष्ट्र दूसरे को हराकर लाभ नहीं लेता। मीन्स हमने मान लीजिए एक राष्ट्र को हरा दिया, उसके बाद हम कहें नहीं हम जीत गए, नो, बल्कि इसमें क्या है कि पारस्परिक सहयोग, एक कॉपरेशन की भावना से जो प्रेरित होते हैं और जो लाभ है उसको समान रूप से बांट लिया जाता है। तो इसमें क्या है कि पारस्परिक सहयोग की भावना से प्रेरित होकर लाभ को प्राप्त करना। फिर थर्ड हमारा आ जाता है अशून्य जोड़ खेल, नॉन जीरो सम गेम। इसकी स्थिति जो ये ऊपर के हमने पढ़े ज़ीरो सम गेम और कांस्टेंट सम गेम, इनके बीच की है, जिसमें मतलब इसकी स्थिति की दोनों प्रकार के बीच की, जिसमें प्रतिद्वंदियों के बीच या तो मतलब विरोध होगा और या सहयोग होगा, दोनों ही बातें हो सकती हैं। मींस कि या तो बिल्कुल ही वो एक दूसरे के विरोधी हो जाएँगे और या फिर एक दूसरे के सहयोगी हो जाएँगे। तो इस तरीके से सबसे पहले फैक्टर्स, देन हो गया काइंड्स ऑफ game theory की गेम भी कि शून्य जोड़ खेल की स्थिति भी हो सकती है, zero sum game, constant sum game की भी स्थिति हो सकती है, और थर्ड है हमारा non zero sum game. Last हमारा आ जाता है इंपॉर्टेंस। अब मॉर्टन कैप्लान मैंने आपको बताया ही था कि वो बहुत इसको उन्होंने इसका प्रयोग करने के लिए बहुत ज्यादा प्रभाव डाला। मॉर्टन कैप्लान कहते हैं कि game analysis is the best tool available for the analysis of strategy, कि जो खेल सिद्धांत है, मतलब इसका जो आ, हमारे इसमें प्रयोग किया गया है वो एक इस तरीके की रणनीति बनाने के लिए किया गया कि हम अपने राष्ट्र को किसी न किसी प्रकार से विजयी कर सकें। और इसके इस सिद्धांत का प्रयोग इस दृष्टि से भी है कि ये प्रतिपक्षी द्वारा चली जा जितनी भी चालें चली जा रही हैं उसके बारे में विचार किया जा सके। किसी राष्ट्र की जैसे मान लीजिए विदेश नीति की जो संभावित दिशा है उसका हम पूर्वानुमान इस थियरी के द्वारा लगा सकते हैं कि ये किस प्रकार से होगा या किस प्रकार से हम दूसरा राष्ट्र अपने ज़्यादा से ज़्यादा जो है कहना चाहिए लाभ रखेगा, राष्ट्रीय हित बनाकर रखेगा, या किस प्रकार से अपनी वो बना विदेश नीति का निर्माण करेगा। तो खेल सिद्धांत के आधार पर किसी अंतर्राष्ट्रीय घटना का विश्लेषण करने के बाद अन्य घटनाओं का भी जो कहना चाहिए स्टडी का रास्ता खुल जाता है, क्योंकि उससे ये लगता है कि हम किसी भी प्रकार से इनका अध्ययन कर सकते हैं। तो ये जो खेल सिद्धांत है वो सबसे ज्यादा क्या है कि वो अनुभव पर आधारित है। मीन्स इस, इसके कारण हम भविष्यवाणी भी कर सकते हैं और स्ट्रेटेजी भी बता सकते हैं कि किस तरीके से हमें करना है। तो खेल सिद्धांत के समर्थक हमेशा ये कहते हैं कि नहीं, रणनीति का विश्लेषण करना है तो हमें खेल विश्लेषण से अच्छा कोई भी उपकरण नहीं है। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में खेल सिद्धांत के आधार पर ही अंतर्राष्ट्रीय घटना का विश्लेषण करने के बाद हम अन्य घटनाओं को समझते हुए अपनी समस्याओं का निदान प्रस्तुत कर सकते हैं। और ये किसी भी राष्ट्र के लिए जो है कहना चाहिए समस्याओं के समाधान के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। लेकिन व्यवहारतः इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा कम किया गया क्योंकि उनको लगा कि ये कि इसको लोग खेल की तरह ना समझने लगे। तो इस प्रकार से लेकिन ये नियम बनाए गए, जैसे खेल सिद्धांत है या निर्णय परक सिद्धांत है, इसमें कि अल्टरनेटिव छांट के हम अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं या भूतकाल में ये घटनाएँ घटित हुई तो कैसे हम इनको सॉल्व कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये सिद्धांतों का निर्माण उन समस्याओं के जो समाधान के लिए किया गया, लेकिन इसको व्यवहारता बहुत अच्छे से प्रयोग में नहीं किया गया। अब नेक्स्ट हमारा आता है निर्णय परक सिद्धांत, उसको हम फिर जल्दी ही पढ़ते हैं। तब तक के लिए stay safe, stay healthy, thank you so much.